गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम कक्षा पाँच की हिंदी व्याकरण की पुस्तक रचना प्रसून के दसवें अध्याय क्रिया के बारे में पढ़ेंगे। क्रिया का अर्थ होता है किसी भी काम का करना या होना। जैसा कि आपकी पुस्तक में उदाहरण दिए गए हैं, बच्चा नहा रहा है, पेड़ पर चिड़िया बैठी हैं, दो बच्चे पढ़ रहे हैं। इन तीनों वाक्यों में रंगीन शब्दों द्वारा कुछ ना कुछ काम का करना या होना ज्ञात हो रहा है। ये सभी क्रिया शब्द हैं। जैसे बच्चा नहा रहा है तो बच्चा करता है, कर्ता अर्थात संज्ञा, किसी भी काम को करने वाला कर्ता कहलाता है। नहा रहा है, नहाना क्रिया है, यानी कि काम का होना। उसी तरह बैठना, बैठी हैं, बैठना क्रिया है और पढ़ रहे हैं, पढ़ना भी क्रिया है। तो क्रिया के बिना वाक्य पूरा नहीं होता है, क्योंकि अगर हम कहेंगे कि बच्चा, तो अगर हम इसमें नहा रहा है का प्रयोग नहीं करेंगे, यानी क्रिया का प्रयोग नहीं करेंगे तो वाक्य अधूरा रहेगा। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वाक्य में जिस शब्द से किसी कार्य के करने या होने की जानकारी हो उसे क्रिया कहते हैं। क्रिया के दो भेद होते हैं, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। फर्स्ट सकर्मक। सकर्मक क्रिया अर्थात कर्म के साथ क्रिया, तो जिस क्रिया के साथ कर्म की आवश्यकता होती है उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे उदाहरण दिया गया है, नैना किताब पढ़ रही है, तो इसमें नैना कर्ता है और पढ़ना क्रिया है। इनके साथ किताब अर्थात कर्म का प्रयोग हुआ है, इसलिए यह सकर्मक क्रिया है। उसी तरह विवेक सब्जी ला रहा है, तो इसमें भी विवेक करता है और ला रहा, लाना क्रिया है और सब्जी कर्म का प्रयोग हुआ है, तो इसलिए यहाँ भी सकर्मक क्रिया है। सकर्मक क्रिया की पहचान होती है जब क्रिया के साथ क्या अथवा किसे लगाकर प्रश्न करने पर उत्तर मिलता है, तब वहाँ सकर्मक क्रिया होती है और उत्तर नहीं मिलने पर अकर्मक क्रिया होती है। जैसे नैना क्या पढ़ रही है, तो इसका उत्तर मिलता है किताब। उसी तरह विवेक क्या ला रहा है, इसका उत्तर मिलता है सब्जी। नेक्स्ट अकर्मक क्रिया। अकर्मक क्रिया, अकर्मक का अर्थ है कर्म के बिना, तो जिस क्रिया में कर्म नहीं होता है वह अकर्मक क्रिया कहलाती है। जैसे नरेश हंसता है, देविका रोती है, इसमें कर्ता के साथ सिर्फ क्रिया का प्रयोग हुआ है। तो इन दोनों वाक्यों में क्या या किसे लगाकर प्रश्न करने पर कोई उत्तर नहीं मिल रहा। जैसे क्या हंसता है, तो व्यक्ति के लिए कौन आता है, ना कि क्या। उसी तरह क्या रोती है या किसे रोती है, तो इसका उत्तर नहीं मिल रहा है, इसलिए यहाँ अकर्मक क्रिया है।
विशेष, इन वाक्यों में दो क्रियाएँ भी होती हैं। सॉरी कुछ वाक्यों में दो क्रियाएँ भी होती हैं, जैसे संजना हाथ मुँह धोकर खाने बैठ गई, हमें समझकर पढ़ना चाहिए। तो इन वाक्यों में धोना और खाना और दूसरे वाक्य में समझना और पढ़ना, दो दो क्रियाओं का प्रयोग किया गया है। तो इसमें धोना और समझना क्रियाएँ मुख्य क्रिया से पहले हो चुकी हैं। इस प्रकार की क्रियाओं को पूर्वकालिक क्रियाएँ कहते हैं। जैसे संजना हाथ मुँह धोकर खाने बैठ गई, तो पहले काम हुआ हाथ मुँह धोने का, इसमें मुख्य क्रिया है खाने बैठ गई, तो मुख्य क्रिया से पहले आने वाली क्रिया को पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। उसी तरह हमें समझकर पढ़ना चाहिए, तो पढ़ने का कार्य मुख्य रूप से होगा, तो ये मुख्य क्रिया है। समझकर पढ़ना चाहिए, तो पढ़ने से पहले समझना चाहिए, तो यहाँ पर समझना पूर्वकालिक क्रिया है। कुछ वाक्यों में दो कर्म भी होते हैं, जैसे सीमा ने गाय को घास खिलाई, हरीश ने अपनी बहन को कलम दिया। तो यदि क्रिया के साथ किसे या क्या प्रश्न कर, ल, करने पर हमें उत्तर मिलता है, तब वहाँ सकर्मक क्रिया होती है। जैसे उदाहरण में कि सीमा ने क्या खिलाई? घास। किसे खिलाई? गाय को। उसी तरह हरीश ने क्या दिया? कलम। किसे दिया? अपनी बहन को। तो यहाँ पर दो क्रियाओं का प्रयोग हुआ है, इसलिए ये द्विकर्मक क्रियाएँ हैं। तो ऐसी क्रियाओं को द्विकर्मक क्रियाएँ कहते हैं। तो इस पाठ में आपने सीखा कि कार्य का करना या होना क्रिया कहलाता है। क्रिया के बिना वाक्य अधूरा होता है। क्रिया के दो रूप हैं, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। जहाँ कर्म पाया जाए वहाँ सकर्मक क्रिया होती है और जहाँ कर्म नहीं पाया जाता वहाँ अकर्मक क्रिया होती है। अब इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। फर्स्ट है, पेड़ से फल गिरा, वाक्य में क्रिया बताइए। तो इसमें गिरा क्रिया है। अकर्मक तथा सकर्मक क्रिया में क्या अंतर है? कर्म के बिना क्रिया अकर्मक क्रिया कहलाती है और कर्म के साथ क्रिया सकर्मक क्रिया कहलाती है। थर्ड, एक ऐसा वाक्य बताइए जिसमें सकर्मक क्रिया प्रयुक्त हुई हो। बच्चे किताब पढ़ रहे हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। फर्स्ट, क्रिया किसे कहते हैं, उदाहरण सहित लिखिए। वाक्य में जिस शब्द से किसी कार्य के करने या होने की जानकारी हो उसे क्रिया कहते हैं। इसके उदाहरण है पढ़ना, चलना। नेक्स्ट, क्रिया के कितने भेद होते हैं उनके नाम लिखिए। क्रिया के दो भेद होते हैं, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया।
सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं? उदाहरण देकर समझाइए। जिस क्रिया के साथ कर्म की आवश्यकता होती है उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। उदाहरण, नैना किताब पढ़ रही है। नेक्स्ट, कर्म को उपयुक्त क्रिया से मिलाकर लिखिए। उदाहरण दिया गया है पत्र लिखना। उसी तरह आपको अन्य कर्म को भी क्रिया के साथ मिलाना है। पुस्तक पढ़ना, फूल तोड़ना, कपड़े पहनना, फसल उगाना। नेक्स्ट, निम्नलिखित वाक्यों में से क्रियाएँ छांटकर उनके सम्मुख अकर्मक अथवा सकर्मक लिखिए। फर्स्ट सेंटेंस है, राजेश सो रहा है। तो इसमें क्रिया है सो रहा है और यह अकर्मक वाक्य है। सीता खेल रही है, खेल रही है अकर्मक। भैंस दूध देती है, दूध देती है सकर्मक। नेक्स्ट, माताजी गीत गाती हैं, गीत गाती हैं सकर्मक। रमेश पुस्तक पढ़ता है, पुस्तक पढ़ता है सकर्मक। ये भी सकर्मक क्रिया है। नेक्स्ट, बहुविकल्पीय प्रश्न। सही उत्तर वाले विकल्प पर सही का निशान लगाइए। कार्य का करना या होना कहलाता है क्रिया। क्रिया के मुख्यतः कितने भेद होते हैं? दो। जिस क्रिया के साथ कर्म होता है वह कहलाती है सकर्मक। जिस क्रिया के साथ कर्म नहीं होता वह कहलाती है अकर्मक। नेक्स्ट, रचनात्मक गतिविधियाँ। क्रिया के उचित रूप से रिक्त स्थान भरिए। इसमें ब्रैकेट में कुछ क्रियाएँ दी गई हैं, उसका उचित रूप आपको इन रिक्त स्थानों में भरना है। फर्स्ट है, मैं आज नाटक देखूँगा, चुपचाप अपना भोजन करो। सतीश विद्यालय में पढ़ता है, मैं कल तुम्हारे घर आऊँगा। बच्चा दूध के लिए रो रहा है। तो आशा करती हूँ कि आपको यह पाठ समझ में आ गया होगा। इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर और अतिरिक्त प्रश्नों के उत्तर आप अपनी पुस्तक में साफ और स्वच्छ अक्षरों में लिखेंगे। Thank you.